pregnancy के दौरान एक बार आपका बेबी बम्प दिखना शुरू हुआ नहीं कि घर वाले तो छोड़िए, बाहर वाले लोग भी चलते फिरते आपको सलाह देने लग जाते हैं। कोई गर्भवती महिला की शक्ल देखकर बच्चे का जेंडर बताने का दावा करता है, कोई बेबी का बम्प शेप देखकर। इस तरह की कई और बातें जो प्रेगनेंसी से जुड़ी हैं, लेकिन इनमें कोई सच्चाई नहीं है। बेबी बम्प का शेप बताता है कि लड़का होगा या लड़की। ये एक मिथ है। हकीकत क्या है? आपने भी अक्सर सुना होगा कि बहुत सी महिलाओं, खासकर बुजुर्ग महिलाओं को ये कहते हुए कि अगर आपका बेबी बम्प नीचे की तरफ झुका हुआ है तो लड़का होगा और अगर ऊपर की ओर उठा हुआ है तो लड़की होगी। लेकिन इस बात में कोई सच्चाई नहीं है, क्योंकि बेबी बम्प का शेप कई बातों पर निर्भर करता है, जैसे आपके पेट का आकार क्या है, पेट की मांसपेशियाँ कितनी स्ट्रॉन्ग हैं, गर्भाशय के अंदर बच्चा किस पोजीशन में है और यह आपकी पहली प्रेगनेंसी नहीं है। ये सब बातों पे डिपेंड करता है बेबी बम्प का शेप। इसका लड़का होगा या लड़की होगी, इससे कोई लेना देना नहीं है। pregnant महिला के चेहरे का शेप या ग्लो बच्चे का जेंडर बताता है। सिर्फ बेबी बम्प का शेप ही नहीं, बल्कि बुजुर्ग महिलाएं तो pregnant महिला के चेहरे को देखकर भी दावा करती हैं कि लड़का होगा या लड़की। ऐसे कहा जाता है कि अगर होने वाली माँ के चेहरे पर ज़्यादा ग्लो है यानी चमक है तो लड़की होगी और चमक नहीं है तो लड़का होगा। लेकिन चेहरे पर ग्लो और बच्चे के जेंडर से के बीच में कोई संबंध नहीं है, क्योंकि प्रेगनेंसी के दौरान ब्लड फ्लो बढ़ जाता है, जिस वजह से चेहरे पर ग्लो दिखने लगता है। कई बारी प्रेगनेंसी के दौरान डाइट या फिर जेनेटिक्स की वजह से चेहरे पर मुहासे आ जाते हैं। इन सब का बच्चे के जेंडर से कोई लेना देना नहीं है। pregnant महिला के सीने में जलन हो तो बच्चे के सिर पर ढेर सारे बाल होंगे। ये एक मिथ है। हकीकत क्या है? आपने अक्सर लोगों को यह कहते सुना होगा कि अगर pregnant महिला को हार्ट बर्न है, इसका मतलब है कि बच्चे के सिर पर ढेर सारे बाल होंगे। प्रेगनेंसी के दौरान बहुत सी महिलाओं को हार्ट बर्न यानी सीने में जलन की दिक्कत होने लगती है। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि प्रेगनेंसी के दौरान जैसे जैसे बेबी बम्प बढ़ने लगता है, ऐसे फील होता है कि मानो पेट का खाना और एसिड फूड पाइप की तरफ बढ़ने लगता है, जिससे सीने में जलन महसूस होने लगती है। लेकिन इस बात का होने वाले बच्चे के सिर पर बाल होने से कोई संबंध नहीं है।
pregnancy में एक्सरसाइज करने से बच्चे को नुकसान होगा, ये एक मिथ है। सच्चाई क्या है? प्रेगनेंसी में अक्सर महिलाओं को जितना हो सके आराम करने की सलाह दी जाती है। उन्हें कहा जाता है कि वे प्रेगनेंसी में एक्सरसाइज करेंगी तो इससे होने वाले बच्चे को नुकसान पहुंचेगा, लेकिन यह बात सच नहीं है। प्रेगनेंसी के दौरान आप जितना एक्टिव रहेंगी, नॉर्मल डिलीवरी होने की संभावनाएँ उतनी ही ज़्यादा होंगी। लिहाजा प्रेगनेंसी के दौरान हल्की फुल्की एक्सरसाइज, योग आदि करने की सलाह डॉक्टर भी देते हैं। लेकिन किस तरह की एक्सरसाइज करनी है, प्रेगनेंसी में कौन सी एक्सरसाइज सेफ़ है और कौन सी सेफ़ नहीं है, इस बारे में अपने डॉक्टर से ज़रूर बात करें। भ्रूण के हार्ट रेट से पता चलेगा कि बच्चा लड़का है या लड़की, ये एक मिथ है। सच्चाई क्या है? होने वाला बच्चा लड़का होगा या लड़की, इस बात को लेकर लोगों के मन में काफ़ी उत्सुकता रहती है और शायद यही वजह है कि लोग बच्चे का जेंडर जानने के लिए अलग-अलग तरीके निकालते रहते हैं। ऐसी एक मान्यता है कि जो भ्रूण है उसके हार्ट रेट से पता चल सकता है कि लड़का है या लड़की, लेकिन यह बात भी सच नहीं है, क्योंकि गर्भाशय के अंदर हर भ्रूण का हार्ट रेट औसतन 120 से 160 प्रति मिनट होता है। फिर चाहे वह लड़का हो या लड़की, इस बात से कोई फ़र्क नहीं पड़ता। प्रेगनेंसी में हेयर डाई करने से मिसकैरेज का खतरा होता है, ये एक मिथ है। सच्चाई क्या है? ज़्यादातर महिलाएँ प्रेगनेंसी के शुरुआती 12 हफ्तों में यानी प्रेगनेंसी के एक से तीन महीने के दौरान हेयर डाई करने से परहेज करती हैं। उन्हें लगता है कि इस दौरान हेयर डाई या हेयर कलर लगाने से बच्चे को नुकसान हो सकता है या मिसकैरेज का खतरा रहता है, लेकिन ऐसा नहीं है, क्योंकि रिसर्च में यह बात साबित हो चुकी है कि ज़्यादातर हेयर डाई, फिर चाहे वो परमानेंट हो या सेमी परमानेंट, उनमें पाया जाने वाला केमिकल प्रेगनेंसी के दौरान यूज़ के लिए सेफ़ है। प्रेगनेंसी में हॉट वाटर बाथ करने से बच्चे को नुकसान हो सकता है, ये एक मिथ है। सच्चाई क्या है? प्रेगनेंसी के दौरान गर्म पानी से नहाना, हॉट वाटर बाथ लेना या किसी भी तरह का बाथ लेने में कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन पानी का तापमान 102 डिग्री फ़ारेनहाइट 102 डिग्री फ़ारेनहाइट से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, क्योंकि अगर पानी बहुत ज़्यादा गर्म होगा तो pregnant महिला का ब्लड प्रेशर बढ़ सकता है, जिससे माँ और बच्चे दोनों को नुकसान हो सकता है।